Good evening and you are most welcome in physics impression. देखिए, आज की one short video में हम DUAL NATURE OF RADIATION AND MATTER का FULL COVERAGE प्रोवाइड करेंगे। सीबीएसई बोर्ड में इसका वेटेज 4 मार्क्स है। मुझे उम्मीद है, बल्कि कॉन्फिडेंस है कि अगर हमारी इस वीडियो को आप डीपली देखते हो तो बोर्ड में पूछे गए हर क्वेश्चन का, चाहे वो कॉन्सेप्चुअल हो या वो न्यूमेरिकल हो, हर एक का आंसर आपको इस वीडियो से बिल्कुल मिलेगा। देखिए, इसी उम्मीद के साथ हम स्टार्ट करते हैं DUAL NATURE OF RADIATION AND MATTER। देखिए, इसको समझाने से पहले मैं थोड़ा सा आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का आइडिया देना चाहूँगा। देखिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो है गामा रेस से स्टार्ट होता है। Gamma rays, X rays, UV यानी ultraviolet rays, visible, infrared rays, microwaves and radio waves. अब देखिए क्या होता है कि जब हम गामा रेज से रेडियो वेव की तरफ को जाते हैं तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होती है और वेवलेंथ इंक्रीज होती है, यानी सबसे कम वेवलेंथ गामा की होती है और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ जो है वो रेडियो वेव्स की होती है। इसी तरह से सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी गामा की होती है और सबसे कम फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स की होती है। तो ये बात आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि गामा रेज से रेडियो वेव्स की तरफ को जब हम चलेंगे तो वेवलेंथ बढ़ती जाएगी और फ्रीक्वेंसी घटती चली जाएगी। अब क्या होता है कि गामा रेज, एक्स रेज और अल्ट्रावायलेट रेज ये स्पेक्ट्रम के इनविजिबल रीजन में आती हैं, यानी इसको हम देख नहीं सकते। इसी तरह से विजिबल रीजन के बाद infrared, microwaves and radio waves ये भी इनविजिबल रीजन में आती हैं। अब देखिए क्या होता है कि ये हमारा विजिबल स्पेक्ट्रम होता है, यानी कि ये जो रेडिएशन है ये विजिबल हैं जिनको हम देख सकते हैं, इसी को हम लाइट के अंदर इंक्लूड करते हैं, यानी यही हमारा ऑप्टिक्स के अंदर आता है। और ये विजिबल जो स्पेक्ट्रम है हमारा या विजिबल रेडिएशन जो हैं, इनकी वेवलेंथ 3500 से 7500 के अंदर होती है। और ये विजिबल रीजन जो है हमारा ये विबग्योर के अकॉर्डिंग होता है, यानी violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी विजिबल रीजन है, यानी जो हमारी लाइट रेडिएशन है जिनको हम देख सकते हैं, वो कहाँ से स्टार्ट होती हैं? वॉयलेट से, और रेड पर ख़त्म हो जाती हैं। तो सबसे कम वेवलेंथ वॉयलेट के लिए होती है और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ रेड कलर के लिए होती है। ठीक है, अब क्या होता है देखिए, कि हमारे पास ऑप्टिक्स के अंदर यानी लाइट के अंदर बहुत सारे फिनोमिना हैं। जैसे हमारे पास क्या है, रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है, डिस्पर्जन है, इंटरफेरेंस है और पोलराइजेशन है, डिफ्रैक्शन है, पोलराइजेशन है और photo electric effect है। ये बहुत सारे फिनोमिना हैं। अब इनमें से कुछ फिनोमिना ऐसे हैं जिनको हम लाइट की केवल पार्टिकल नेचर के बेस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे photo electric effect, ये पार्टिकल नेचर पर एक्सप्लेन किया जा सकता है, वेव नेचर पर नहीं। इसी तरह से कुछ फिनोमिना ऐसे हैं जो केवल वेव नेचर के बेस पर एक्सप्लेन हो सकते हैं, पार्टिकल नेचर पर नहीं। जैसे आपका क्या है, इंटरफेरेंस है, डिफ्रैक्शन है, पोलराइजेशन है, इसको हम वेव नेचर के बेस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसको पार्टिकल नेचर के बेस पर एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इसके अलावा रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इनको हम पार्टिकल नेचर और वेव नेचर दोनों के बेस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो डुअल नेचर का मतलब क्या है? डुअल नेचर का मतलब होता है दोगली नेचर, यानी कि जो फिनोमिना जिस अगर पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन हो रहा है तो उसे पार्टिकल से कर दो, और जो वेव से एक्सप्लेन हो रहा है उसको वेव से कर दो, यही डुअल नेचर कहलाती है। क्योंकि अगर हम लाइट की सिंगल नेचर लेते, सपोज अगर हम पार्टिकल नेचर लेते तो हम photo electric effect को तो पढ़ लेते, लेकिन हमें डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन, इंटरफेरेंस को छोड़ना पड़ता। और अगर हम केवल वेव नेचर लेते तो वेव नेचर में हम इनको पढ़ते, photo electric effect जैसे इंपॉर्टेंट फिनोमिना को हमें छोड़ना पड़ता। तो इसलिए हमने लाइट की नेचर कैसी ली है, डुअल, यानी लाइट रेडिएशन जो है, ये रेडिएशन, लाइट रेडिएशन, लाइट क्या है, रेडिएशन है, विजिबल रेडिएशन है। इनकी नेचर कैसी है, डुअल। डुअल का मतलब क्या है कि जो फिनोमिना जिस पर एक्सप्लेन हो रहा है उससे एक्सप्लेन कर दो। अगर वो पार्टिकल से हो रहा है तो पार्टिकल से, और अगर वो वेव नेचर से हो रहा है तो उससे एक्सप्लेन कर दो। इसलिए लाइट की नेचर डुअल नेचर कहलाती है। अब देखिए क्या होता है, तो इस तरह से हम डुअल नेचर का मतलब हमारी, मतलब आपकी समझ में आ गया होगा कि डुअल नेचर का मतलब क्या है, दोगली नेचर, यानी कि जो फिनोमिना पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन हो रहा है उसको पार्टिकल से कर देंगे, और जो वेव से हो रहा है उसको वेव से एक्सप्लेन कर देंगे। अब देखिए दूसरी चीज़ हमारी क्या आती है कि हर एक मेटेलिक सरफेस जो है वो एटम से मिलकर बना होता है, और हर एटम के अंदर एक न्यूक्लियस होता है और उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूमते हैं, जैसे कि आप देख रहे होंगे। तो जो इलेक्ट्रॉन इनर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर होते हैं उन पर न्यूक्लियस का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है स्ट्रॉन्ग होने की वजह से वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से टाइटली बाउंड रहते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल के अंदर होते हैं वो न्यूक्लियस से लूजली बाउंड होते हैं, और लूजली बाउंड होने की वजह से वो एटम से अलग हो जाते हैं और मैटर की पूरी बॉडी में जिगजैग मैनर में मूव करते हैं। इन्हीं इलेक्ट्रॉन को हम फ्री इलेक्ट्रॉन कहते हैं, जैसे कि आप ये देख रहे होंगे।
These are the free electron और ये पूरी मैटर की बॉडी में जिग जैग मैनर में मूव कर रहे हैं। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन कभी भी मेटेलिक सरफेस से बाहर नहीं आ सकते जब तक कि हम इनको बाहर से एनर्जी प्रोवाइड ना करें। अगर इन इलेक्ट्रॉनों को हम हीट एनर्जी देकर निकालते हैं तो ये कहलाता है थर्मोआयनिक अमीशन। यानी थर्मोआयनिक अमीशन के अंदर हम इलेक्ट्रॉन्स को हीट एनर्जी देकर, हीट रेडिएशन डालकर फिर हम उनको निकालते हैं, तो ये कहलाता है थर्मोआयनिक अमीशन। इसी तरह से अगर हम इन इलेक्ट्रॉन को लाइट रेडिएशन से निकालते हैं तो ये क्या कहलाता है, photo electric effect. तो अब हम आपको photo electric effect स्टार्ट करने वाले हैं। देखिए, हम आपको photo electric effect बता रहे थे। Photo electric effect क्या है कि जब भी किसी मेटेलिक सरफेस पर लाइट रेडिएशन इंसिडेंट किए जाते हैं तो लाइट रेडिएशन के इंसिडेंट करने से जो इलेक्ट्रॉन हैं वो मेटेलिक सरफेस से बाहर आ जाते हैं। इन निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को फोटो इलेक्ट्रॉन कहते हैं और ये फिनोमिना photo electric effect कहलाता है। इन इलेक्ट्रॉन के फ्लो होने से जो करंट प्रोड्यूस होती है या जो करंट का फ्लो होता है उसको हम कहते हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट। अब देखिए, photo electric effect की डिटेल में जाने से पहले हम आपको प्लांक क्वांटम थ्योरी एक्सप्लेन करेंगे। देखिए, प्लांक की क्वांटम थ्योरी क्या है कि एनर्जी का जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है, यानी एनर्जी एक प्लेस से दूसरे प्लेस को जो जाती है वो in the form of photon, यानी in the form of packets of energy, bundles of energy. ये पैकेट और बंडल्स को हम क्या कहते हैं, फोटोन कहते हैं। तो प्लांक की क्वांटम थ्योरी क्या कह रही है कि transformation of energy from one place to other is in the form of small packet और bundles of energy. These packets and bundles of energy are known as photon. अब देखिए, ये फोटोन जो होते हैं ये चार्जलेस पार्टिकल होते हैं, स्पीड ऑफ लाइट से चलते हैं, इनको चलने के लिए मीडियम रिक्वायर नहीं होता, स्पीड ऑफ लाइट से चलते हैं, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्ट नहीं होते हैं। हर फोटोन की energy E is equal to H nu होती है, जहां एच क्या है, प्लांक कांस्टेंट, और न्यू क्या है, frequency of incident light radiation, जो रेडिएशन मेटेलिक सरफेस पर इंसिडेंट किए गए हैं। अब देखिए क्या होता है, हमारे पास न्यू बराबर होता है सी बाई लैम्डा। तो अगर हम न्यू की वैल्यू सी बाई लैम्डा रख दें तो फोटोन की energy E is equal to H C upon lambda भी होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक फोटोन की एनर्जी एच न्यू होती है या फिर एच सी अपॉन लैम्डा होती है। ठीक है, जहां लैम्डा क्या है, wavelength of incident light radiation, frequency के न्यू क्या है, frequency of incident light radiation. अब देखिए, हमें दो इंपॉर्टेंट टर्म समझने हैं।
इंटेंसिटी और frequency on the basis of photon picture. देखिए इंटेंसिटी क्या है? किसी भी मेटेलिक सरफेस पर जो लाइट रेडिएशन इंसिडेंट होते हैं, तो लाइट रेडिएशन इंसिडेंट होने का मतलब क्या है कि नंबर ऑफ फोटॉन इंसिडेंट हो रहे हैं। तो किसी भी मेटेलिक सरफेस पर एक सेकंड में यूनिट सरफेस एरिया पर कितने फोटॉन इंसिडेंट हुए, कितने फोटॉन गिरे, इस चीज़ को हम कहते हैं intensity. That is on the basis of photon picture. तो इंटेंसिटी क्या है? Number of photon striking per second per unit surface area is known as intensity. ठीक है, यानी दूसरी चीज़ हमारे पास होती है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है क्वालिटी ऑफ रेडिएशन, यानी कि हम कौन सी रेडिएशन डाल रहे हैं उसकी क्वालिटी। तो फोटोन पिक्चर में फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है साइज ऑफ फोटोन, क्योंकि यहाँ हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी साइज ऑफ फोटोन बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी घटेगी साइज ऑफ फोटोन घटेगा। ठीक है, तो फोटोन पिक्चर में फ्रीक्वेंसी का मतलब साइज ऑफ फोटोन, इंटेंसिटी का मतलब number of photon striking per second per unit surface area, that is intensity. ठीक है, अब देखिए हम photo electric effect की एक्सपेरिमेंटल स्टडी करना चाहते हैं। देखिए photo electric effect के बारे में सबसे पहले हालवेश और एडिसन नाम के साइंटिस्ट ने कुछ इंफॉर्मेशन दी। क्या कहा उन्होंने? That is a glass bulb. ये ग्लास बल्ब है, इसके अंदर ए और बी दो मेटेलिक प्लेट लगी हुई है। इन मेटेलिक प्लेट्स को हमने एक गैल्वेनोमीटर से जोड़ते हुए एक बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पर जोड़ दिया ए को, और बी को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ दिया। अब क्या हुआ कि प्लेट ए जो है वो नेगेटिव पोटेंशियल पर है और प्लेट बी जो है वो पॉजिटिव पोटेंशियल पर है। क्या होता है कि जब प्लेट ए पर लाइट रेडिएशन इंसिडेंट किए जाते हैं तो इस प्लेट से इलेक्ट्रॉन जो है बाहर आने लगते हैं। जैसा कि आपको बताया photo electric effect में क्या होता है कि लाइट रेडिएशन गिरते हैं, उनसे इलेक्ट्रॉनों को एनर्जी मिलती है और इलेक्ट्रॉन जो हैं वो बाहर आ जाते हैं। अब चूँकि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकले और दूसरी प्लेट पर पहुँच गए और गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आया, लेकिन यही रेडिएशन जब प्लेट बी पर डाले गए जो कि पॉजिटिव पोटेंशियल पर थी तो गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आया। इसका रीज़न हर्ट, इसका रीज़न हालवेश और एडिसन नहीं समझा सके। बाद में क्या हुआ, लेनार्ड्स और हर्ट्ज आए। लेनार्ड और हर्ट्ज ने इसकी डिटेल्ड स्टडी करी। उनका कहना है कि जब प्लेट ए पर लाइट रेडिएशन डाले जाते हैं तो इससे इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है, प्लेट बी पॉजिटिव पोटेंशियल पर होती है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती है, सर्किट कंप्लीट होता है और गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन देने लगता है। यानी गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन का आना इस चीज़ को शो करता है कि फोटो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुई।
लेकिन जब यही रेडिएशन प्लेट बी पर डाले जाते हैं, इलेक्ट्रॉन इस बार भी निकलते हैं, लेकिन <clears throat> इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है, इस प्लेट पर भी नेगेटिव चार्ज है, ये रिपेल हो जाते हैं, इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से नहीं पहुँच पाते, इसलिए गैल्वेनोमीटर कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिखाता। अब होता क्या है कि जब इस प्लेट पर रेडिएशन डाली जाती हैं तो इलेक्ट्रॉन जो निकलते हैं वो इस प्लेट के डिफरेंट पार्ट से निकलते हैं। कुछ इलेक्ट्रॉन अपर सरफेस से निकलते हैं, कुछ अंदर से निकलते हैं, कुछ और अंदर से निकलते हैं। तो पता है चला कि जब प्लेट बी पर लाइट रेडिएशन डाली जाएँगी तो डिफरेंट काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और कुछ इलेक्ट्रॉन ऐसे होंगे जो अपनी हायर काइनेटिक एनर्जी की वजह से नेगेटिव पोटेंशियल लगा होने के बाद भी इस प्लेट पर पहुँच जाएँगे, यानी एक weak current galvanometer deflection galvanometer show कर सकता है। लेकिन होता क्या है कि जब प्लेट ए पर रेडिएशन डाले जाते हैं तो तो हमें करंट मिलती है, लेकिन जब प्लेट बी पर रेडिएशन डाले जाते हैं तो करंट का मामूली सा डिफ्लेक्शन हमें गैल्वेनोमीटर में देखने को मिलता है, बहुत मामूली सा, ठीक है। अब देखिए, अब क्या हुआ कि जब हम इसके ऊपर लाइट रेडिएशन डालते हैं तो लाइट रेडिएशन डालने से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और इलेक्ट्रॉनों को निकलने के लिए एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए। देखिए, ये वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो किसी मेटालिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए सफिशिएंट होती है उसको हम कहते हैं work function, that is work function. Work function क्या है? The minimum amount of energy which is required to remove the electron from the metallic surface by the effect of light radiation. तो वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो किसी मेटेलिक सरफेस से इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाल सकता है, that is work function. Work function को हम W से डिनोट करते हैं, W is equal to H nu naught होता है। वेवलेंथ के टर्म्स में H C upon lambda naught होता है। यहाँ न्यू नॉट क्या है? Threshold frequency. लैम्डा नॉट क्या है? Threshold wavelength. अब देखिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है। देखिए, हम किसी मेटालिक सरफेस पर लाइट रेडिएशन इंसिडेंट करते हैं तो फ्रीक्वेंसी की वो मिनिमम वैल्यू जो किसी मेटालिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए रेस्पॉन्सिबल है उसी को हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं। यानी अगर इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड के बराबर है या उससे ज़्यादा है तो तो इलेक्ट्रॉन का अमीशन होगा, और अगर फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड से कम है तो अमीशन पॉसिबल नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक बच्चे को पास होने के लिए 100 में 33 नंबर चाहिए, अगर उसके 33 नंबर आ जाते हैं, 33 आ जाते हैं तो वो पास हो जाता है, और अगर 32 रह जाते हैं तो वो फेल हो जाता है। इसी तरह से थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है? वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो किसी मेटालिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, that is threshold frequency. It is represented by nu naught.
ठीक है, अगर हम इसको वेवलेंथ के टर्म्स में देखें तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है? That is the largest wavelength which is required to remove the electron from the metallic surface by the effect of light radiation. इसका मतलब क्या है कि अगर इंसिडेंट लाइट की वेवलेंथ थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के बराबर है या उससे कम है तो, तो इलेक्ट्रॉन का अमीशन होगा, लेकिन अगर थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से ज़्यादा हुई, यानी कि अगर थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से ज़्यादा हुई तो अमीशन पॉसिबल नहीं है। यानी कि threshold wavelength that is the largest wavelength, एक ज़्यादा से ज़्यादा वेवलेंथ है जो किसी सरफेस से इलेक्ट्रॉन का अमीशन कर सकती है, तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ या उससे कम पर तो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, लेकिन थ्रेशोल्ड से ज़्यादा पर इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है? मिनिमम फ्रीक्वेंसी है जो किसी मेटालिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन को निकाल सकती है या फिर उससे ज़्यादा वाली निकाल सकती है, लेकिन थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम वाली रेडिएशन मेटालिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन का अमीशन नहीं कर पाएंगी। तो that is threshold frequency and that is threshold wavelength. अब क्या होता है, देखिए ये प्लेट नेगेटिव पोटेंशियल पर है, ये प्लेट पॉजिटिव पोटेंशियल पर है। अगर देखिए हम इसकी पोलरिटी को चेंज कर दें, ये बीच में कीज लगी हुई हैं, अगर इसको हम यहाँ से यहाँ लगा दें, इसको यहाँ लगा दें, तो क्या होगा, पोलरिटी चेंज हो जाएगी। अब क्या होगा कि ये प्लेट काय पर आ जाएगी, पॉजिटिव पर, ये प्लेट काय पर आ जाएगी, नेगेटिव पर। अब क्या होगा कि जैसे ही हम इसके ऊपर लाइट रेडिएशन इंसिडेंट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। जब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, ये प्लेट क्या है, नेगेटिव पोटेंशियल पर है। जब नेगेटिव पोटेंशियल पर है तो इलेक्ट्रॉनों को रिपेल करेगी। अब होगा क्या कि इस प्लेट से डिफरेंट काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। ठीक है, कुछ इलेक्ट्रॉन अपनी हायर काइनेटिक एनर्जी की वजह से नेगेटिव पोटेंशियल लगे होने के बाद भी प्लेट पर पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से एक वीक करंट हमें मिल सकती है। लेकिन अगर हम इस प्लेट के नेगेटिव पोटेंशियल को ग्रेजुअली इंक्रीज करें और इतना इंक्रीज कर दें कि इस प्लेट से निकलने वाला कोई भी इलेक्ट्रॉन इस प्लेट पर ना पहुंचे, तो वो मैक्सिमम नेगेटिव पोटेंशियल क्या कहलाता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, that is the negative potential which is applied on the other plate which can stops the electron having the maximum kinetic energy. इसका मतलब क्या हुआ कि स्टॉपिंग पोटेंशियल की हेल्प से हम इस प्लेट से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम बराबर होता है ई वी नॉट. यहाँ we not क्या है, स्टॉपिंग पोटेंशियल। ठीक है, यानी अगर हम इस प्लेट पर नेगेटिव पोटेंशियल लगा दें और इतना नेगेटिव पोटेंशियल लगा दें कि ज़्यादा से ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन भी प्लेट पर पहुंचने से रुक जाएं, तो वो नेगेटिव पोटेंशियल स्टॉपिंग पोटेंशियल कहलाता है। अब हम आपको ये बताना चाहते हैं कि effect of intensity on photoelectric current, यानी जो लाइट रेडिएशन हम मेटेलिक सरफेस पर इंसिडेंट कर रहे हैं उसकी इंटेंसिटी को इंक्रीज़ करने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट पर क्या इफ़ेक्ट हो सकता है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसको हम देखना चाहते हैं। देखिए, ये हमारी प्लेट ए है, इसको हमने नेगेटिव पोटेंशियल पर रखा है, प्लेट बी को पॉजिटिव पोटेंशियल पर रखा है, ठीक है। अब हमने क्या किया कि ग्रेजुअली फोटो और जो हमने इस पर लाइट रेडिएशन इंसिडेंट कर रहे हैं उसकी हमने एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी ली I one और उसकी फ्रीक्वेंसी न्यू है, ठीक है, जो ग्रेटर देन है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से। तो हमने क्या किया कि एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी I one ली, फ्रीक्वेंसी न्यू ली, न्यू ग्रेटर देन है थ्रेशोल्ड से, ठीक है। अब हमने क्या करा कि एनोड पोटेंशियल को ग्रेजुअली इंक्रीज किया और उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमने प्लेट करंट को रीड किया। तो एनोड पोटेंशियल और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के वर्सेस हमने एक ग्राफ प्लॉट किया, तो ये ग्राफ हमारा इस शेप का आता है, देख रहे हैं आप ये, इसकी इंटेंसिटी I one है, फ्रीक्वेंसी न्यू है। अब देखिए, इस ग्राफ से हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल रही है। पहली इंफॉर्मेशन हमें ये मिल रही है कि प्लेट करंट आईपी और एनोड पोटेंशियल वीपी के वर्सेस जो ग्राफ है, it is not a straight line, it is a curve, यानी कि ये कर्व है। जब करंट और पोटेंशियल के बीच ग्राफ कर्व होता है तो इसका मतलब वो ओम्स लॉ को होल्ड नहीं करता। इसका मतलब क्या है कि photo electric effect Ohm's law को फॉलो नहीं करता। पहली चीज़ ये आपकी समझ में आ जानी चाहिए। दूसरी चीज़ हम ये दिखा रहे हैं कि जब एनोड पोटेंशियल हमारे पास ज़ीरो है तो उस समय फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़ीरो नहीं है, ओ ए के बराबर है। देखिए, जब एनोड पोटेंशियल ज़ीरो है तो photo electric current is not zero, it is equal to O A. इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम इस पर लाइट रेडिएशन इंसिडेंट करते हैं तो इससे डिफरेंट काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। कुछ इलेक्ट्रॉन अपनी हायर काइनेटिक एनर्जी की वजह से प्लेट पर पहुंच जाते हैं, ठीक है, हालांकि एनोड पोटेंशियल ज़ीरो है, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हमने क्या किया कि एनोड पोटेंशियल को ग्रेजुअली इंक्रीज करना शुरू किया तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी बढ़ी, बढ़ते बढ़ते बी पर पहुंच गई, ठीक है। अब उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम एनोड पोटेंशियल बढ़ाते हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट नहीं बढ़ती, यानी कि फोटो इलेक्ट्रिक करंट सैचुरेट हो गई। अब एनोड पोटेंशियल को बढ़ाने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट नहीं बढ़ रही है, मतलब क्या हुआ कि हमने इस पर लाइट रेडिएशन डाले मान लीजिए इस प्लेट से 100 इलेक्ट्रॉन निकले, शुरू में एनोड पोटेंशियल कम था तो 100 में से 10 इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे थे। एनोड पोटेंशियल बढ़ाया, इलेक्ट्रॉन और ज़्यादा पहुंचने लगे, पहुंचते पहुंचते जब 100 इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे, 100 के 100 इलेक्ट्रॉन प्लेट पर पहुंचने लगे, तो अब फोटो इलेक्ट्रिक करंट सैचुरेट हो गई। अब एनोड पोटेंशियल को फर्दर इंक्रीज करने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट नहीं बढ़ती। क्यों? जितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन प्लेट पर पहुंच चुके हैं। तो इस कंडीशन में ये क्या कहलाती है? सैचुरेटेड करंट। तो ये बीसी जो है ये काय को शो कर रही है? सैचुरेटेड करंट को, यानी अब करंट सैचुरेट हो गई। अब देखिए यहाँ से हमें अभी तक जो इंफॉर्मेशन मिली वो क्या मिली कि ग्राफ स्ट्रेट लाइन नहीं है, कर्व है, ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करता। दूसरी इंफॉर्मेशन क्या मिली? एनोड पोटेंशियल ज़ीरो है तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़ीरो नहीं है। इसका रीज़न क्या हुआ कि प्लेट से डिफरेंट काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉन अपनी हायर काइनेटिक एनर्जी की वजह से प्लेट पोटेंशियल ज़ीरो होने पर भी प्लेट पर पहुंच जाते हैं और स्मॉल फोटो इलेक्ट्रिक करंट हमें मिलती है। उसके बाद हमने ये देखा कि जैसे जैसे हमने एनोड पोटेंशियल बढ़ाया तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ी और बढ़ते बढ़ते फिर वो सैचुरेट हो गई। अब देखिए यहाँ हम एक चीज़ ये देख रहे हैं कि अगर हम प्लेट पर एक नेगेटिव पोटेंशियल लगा दें ओपी के बराबर, ठीक है, यानी इसकी पोलरिटी चेंज कर दें और पोलरिटी चेंज करके इस पर नेगेटिव पोटेंशियल लगाएं तो क्या होगा? फोटो इलेक्ट्रिक करंट डिक्रीज होगी और एक पर्टिकुलर पोटेंशियल लगाने के बाद क्या होगा? सारे के सारे इलेक्ट्रॉन इस प्लेट पर पहुंचने से रुक जाएंगे और फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़ीरो हो जाएगी। तो जिस नेगेटिव पोटेंशियल पर या नेगेटिव पोटेंशियल का वो अमाउंट जिसको लगाने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़ीरो हो जाती है वो एनोड पोटेंशियल कहलाता है। देखिए ये हो गया आपका कि जब वीपी ओपी के बराबर है, यानी कि एनोड पोटेंशियल को हमने नेगेटिव ओपी कर दिया, इसके बराबर कर दिया, तो इस कंडीशन में क्या हुआ? फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़ीरो हो गई। ठीक है, अब इसके बाद क्या हुआ देखिए, अब हमने क्या किया कि फोटो इलेक्ट्रिक करंट जब हमारी ज़ीरो हो गई, ठीक है, और सैचुरेट भी हो गई, अब इसके बाद हमने ये काम किया कि जो लाइट रेडिएशन हम इंसिडेंट कर रहे थे उसकी इंटेंसिटी को बढ़ाया, फ्रीक्वेंसी तो वही रखी, जैसे ही हमने इंटेंसिटी को बढ़ाया तो हम ये देख रहे हैं कि फोटो इलेक्ट्रिक करंट फिर से बढ़ने लगी, बढ़ते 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 फिर से मैक्सिमम हो गई, यानी फिर से सैचुरेट हो गई, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल वो ही रहा जो पहले था।
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, लेकिन उनकी काइनेटिक एनर्जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि स्टॉपिंग पोटेंशियल दोनों कंडीशन में सेम है। देखिए यहाँ जो इंटेंसिटी है आई टू वो ग्रेटर देन है I one से, लेकिन फ्रीक्वेंसी दोनों कंडीशन में सेम है। इसका मतलब क्या हुआ कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ती है, यानी निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, यानी फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ती है, लेकिन इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसीलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है। ठीक है, तो पता ये चला कि इंटेंसिटी का इफेक्ट क्या हुआ कि जैसे जैसे हम इंसिडेंट लाइट रेडिएशन की इंटेंसिटी को बढ़ाएंगे तो मेटेलिक सरफेस से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ेगी। जब इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ेगी तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगी, लेकिन इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ने से इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसीलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहेगा। कि स्टॉपिंग पोटेंशियल पर फ्रीक्वेंसी का क्या इफेक्ट होता है। इससे पहले अभी हमने क्या देखा कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है और नंबर बढ़ने से फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ती है, लेकिन उनकी काइनेटिक एनर्जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है। अब हम ये देख रहे हैं कि अगर हम जो इंसिडेंट लाइट रेडिएशन है उनकी इंटेंसिटी को कांस्टेंट रखें और कांस्टेंट रखने के बाद फ्रीक्वेंसी को हम बढ़ाएं तो उससे हमारे एनोड पोटेंशियल, उस पर स्टॉपिंग पोटेंशियल पर क्या इफेक्ट हो सकता है उसको हम देख रहे हैं। देखिए ये ग्राफ जो हमने प्लॉट किया है ये फोटो इलेक्ट्रिक करंट आईपी और एनोड पोटेंशियल के बीच हमने ग्राफ प्लॉट किया है। कोई लाइट रेडिएशन है जिसकी इंटेंसिटी आई है और उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, न्यू वन। तो इससे हमने ग्राफ प्लॉट किया। ये ग्राफ देखिए हमारा इस शेप का आया। इस ग्राफ के अंदर हम ये देख रहे हैं कि जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो न्यू वन के बराबर है। स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या हुआ, नेगेटिव पोटेंशियल, यानी जब हम इसकी पोलरिटी रिवर्स कर देते हैं तो ये प्लेट नेगेटिव हो जाती है और ये प्लेट पॉजिटिव हो जाती है, और इस पर हम इतना नेगेटिव पोटेंशियल लगाते हैं कि कोई भी इलेक्ट्रॉन प्लेट पर ना पहुंचे। इसी को हम, उस नेगेटिव पोटेंशियल को हम स्टॉपिंग पोटेंशियल कहते हैं। तो पहली जब फ्रीक्वेंसी न्यू वन है तो उसके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना है, we one है। अब हमने क्या किया, इंटेंसिटी तो कांस्टेंट रखी, अब फ्रीक्वेंसी हमने न्यू टू कर दी, यानी पहले के रेस्पेक्ट में फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी। जैसे ही हमने फ्रीक्वेंसी बढ़ाई तो हमने ये देखा कि जो मैक्सिमम सैचुरेटेड करंट है वो तो उतनी ही रही, ठीक है, लेकिन इस बार स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ गया, यानी अब स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना है, we to के बराबर है।
इसका मतलब क्या हुआ कि फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, और जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है तो उनको रोकने के लिए हमें जो नेगेटिव पोटेंशियल है, जिसको हम स्टॉपिंग पोटेंशियल कह रहे हैं, वो भी पहले के रेस्पेक्ट में ज़्यादा लगाना पड़ता है। तो अब हम ये देख रहे हैं कि स्टॉपिंग पोटेंशियल we to हो गया, we to we one के मुकाबले में ज़्यादा है। अब हमने क्या किया कि फ्रीक्वेंसी को और बढ़ा दिया। मान लीजिए फ्रीक्वेंसी हमने न्यू थ्री कर दी, ठीक है। तो जब हमने फ्रीक्वेंसी न्यू थ्री करी तो क्या हुआ, देखिए मैक्सिमम सैचुरेटेड करंट सेम है, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल और बढ़ गया, यानी we three के बराबर हो गया, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, अल्टीमेटली स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ जाता है। देखिए न्यू थ्री बड़ा है न्यू टू से और न्यू टू बड़ा है न्यू वन से। इसी तरह से आपका क्या हुआ, V three is greater than V two और V two is greater than V one. तो जैसे जैसे हम फ्रीक्वेंसी बढ़ाते चले जा रहे हैं, फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ रहा है, लेकिन सैचुरेटेड करंट अपनी जगह कांस्टेंट बनी हुई है। तो दो बातें हमारे सामने आई कि अगर हम इंटेंसिटी बढ़ाते हैं तो इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ती है, लेकिन उनकी काइनेटिक एनर्जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, यानी स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है। लेकिन अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हैं तो फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से क्या होता है, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन के नंबर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता और उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है तो उनको रोकने के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल ज़्यादा होता है। तो अब एक बात बिल्कुल क्लियर हो गई है कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ेगी, यानी फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगी और स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहेगा। लेकिन फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन के नंबर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, अल्टीमेटली स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ेगा, जैसे कि हम इस ग्राफ से देख रहे हैं। ठीक है, आपको laws of photo electric effect बता रहे हैं। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के चार लॉज हैं, अभी आपको बताया आपने। पहला लॉ कि अगर हम इंसिडेंट लाइट रेडिएशन की इंटेंसिटी को बढ़ाते हैं तो इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, लेकिन उनकी काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ती और स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है। That is first law. First law क्या हुआ कि by increasing the intensity of incident light radiation photoelectric current increases but their kinetic energy remains same, so the stopping potential remains same.
Second law, by increasing the frequency, frequency के बढ़ाने से स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता है लेकिन सैचुरेटेड करंट सेम रहती है। तो सेकंड लॉ हमारा क्या हो गया, देखिए, by increasing the frequency stopping potential increases but saturated current remain same. तो पहला लॉ, इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, अल्टीमेटली फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ती है, लेकिन उनकी काइनेटिक एनर्जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है। दूसरा लॉ, इंसिडेंट लाइट रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता है लेकिन सैचुरेटेड करंट सेम रहती है, यानी इलेक्ट्रॉन की नंबर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की केवल काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, नंबर नहीं बढ़ती, इसलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहता है। तीसरा लॉ यह है कि अगर इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड से कम है तो इलेक्ट्रॉन का एमिशन पॉसिबल नहीं होगा। इस कंडीशन में इंटेंसिटी को हम चाहे जितना बढ़ा लें। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि किसी भी मेटालिक सरफेस से इलेक्ट्रॉन के एमिशन के लिए ये ज़रूरी है कि जो फ्रीक्वेंसी है वो या तो, अ, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर हो या फिर उससे ज़्यादा हो। ठीक है, चौथा लॉ ये है कि जैसे ही हम लाइट रेडिएशन मेटेलिक सरफेस पर इंसिडेंट करते हैं तो इलेक्ट्रॉन जो है वो इमीडिएटली बाहर आ जाते हैं, there is no time lag, कोई डिले नहीं होता, यानी कि light radiation metallic, metallic surface पर और इलेक्ट्रॉन तुरंत बाहर आ जाते हैं। ठीक है, ये चार लॉज हैं जो कि photo electric effect के हैं, जो कि लेनार्ड और हर्ट्ज ने दिए थे। अब देखिए उसके बाद हम कुछ वेरिएशन देख रहे हैं, variation of photo electric current with intensity. देखिए हमने क्या किया, इस एक्सिस पर फोटो इलेक्ट्रिक करंट ली है और इस एक्सिस पर हमने इंटेंसिटी को लिया है। हम ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ती चली जा रही है। तो ये जो वेरिएशन है ये photo electric current I P और इंटेंसिटी के वर्सेस है। उसके बाद दूसरा वेरिएशन जो है ये फोटो इलेक्ट्रिक करंट और frequency of incident light radiation के बीच में है। देखिए फोटो इलेक्ट्रिक करंट को हमने इस एक्सिस पर लिया, फ्रीक्वेंसी को हमने यहाँ लिया। देखिए जब तक फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम थी तो कोई फोटो इलेक्ट्रिक करंट नहीं है, लेकिन थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बाद जैसे ही फ्रीक्वेंसी बढ़ी करंट कांस्टेंट है, यानी करंट नहीं बढ़ रही। इसका मतलब क्या है कि इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने से क्या होता है, सिर्फ उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, अल्टीमेटली स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता है, लेकिन करंट सेम रहती है। तो ये दो वेरिएशन इंपॉर्टेंट हैं, पूछे जाते हैं। ठीक, अब हम आपको ये बताना चाहते हैं कि photo electric effect को लाइट की वेव नेचर के बेस पर हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उसके फेलियर्स क्या हैं, क्यों नहीं एक्सप्लेन कर सकते। तो अब हम आपको बताते हैं फेलियर्स ऑफ वेव थ्योरी। देखिए क्या है कि अगर हम लाइट की वेव नेचर कंसीडर करते हैं, वेव पिक्चर कंसीडर करते हैं, तो क्या होता है कि जो लाइट वेव्स हैं, these are the electromagnetic waves, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वो होती हैं जिनमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर होते हैं। तो अब क्या होता है कि जब हम इंटेंसिटी बढ़ाते हैं तो इंटेंसिटी के बढ़ाने से क्या होता है, एम्पलीट्यूड बढ़ता है। जब एम्पलीट्यूड बढ़ता है तो ये वेव्स जब मेटेलिक सरफेस पर गिरती हैं तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉनों को लार्जर एनर्जी प्रोवाइड करती है। लार्जर एनर्जी प्रोवाइड करेंगी और अगर ये एनर्जी उस मेटेलिक सरफेस के वर्क फंक्शन से ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन मेटेलिक सरफेस से बाहर आने चाहिए, फ्रीक्वेंसी कुछ भी हो। इसका मतलब क्या है कि वेव पिक्चर में फ्रीक्वेंसी और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का कोई पार्ट नहीं है। जबकि photo electric effect का लॉ क्या कहता है कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, उनकी एनर्जी नहीं बढ़ती। फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ती है, उनकी नंबर नहीं बढ़ती। इसका मतलब क्या है कि वेव पिक्चर में photo electric effect के लॉ जो हैं वो बिल्कुल रिवर्स हो रहे हैं। यानी कि वेव पिक्चर में सारा रोल इंटेंसिटी का है, फ्रीक्वेंसी का नहीं है। जबकि जो एक्सपेरिमेंटल लॉ हैं या एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन हमने लिए हैं उसके अंदर सारा रोल फ्रीक्वेंसी का है। तो एक तो ये फेलियर आपकी समझ में आया कि अगर हम लाइट की वेव पिक्चर कंसीडर करें, वेव नेचर कंसीडर करें, तो इंटेंसिटी के बढ़ाने से क्या होगा, इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, नंबर नहीं। लेकिन लॉ हमारा क्या कह रहा है कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी नहीं। दूसरी बात ये, वेव पिक्चर क्या कह रही है कि इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी कुछ भी हो, इलेक्ट्रॉन का अमिशन होना चाहिए। लेकिन हमारा जो लॉ है वो क्या कह रहा है कि अगर फ्रीक्वेंसी एक मिनिमम वैल्यू से कम है तो इलेक्ट्रॉन का अमिशन नहीं होगा। यानी कि फ्रीक्वेंसी और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का रोल है और वेव पिक्चर के अंदर फ्रीक्वेंसी और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का कोई रोल नहीं है।
तीसरी चीज़ ये है कि जब लाइट वेव्स किसी मेटेलिक सरफेस पर गिरती हैं तो सारी की सारी एनर्जी पूरे सरफेस में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है और इलेक्ट्रॉनों को एनर्जी लेने में टाइम लगता है। और इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही लाइट रेडिएशन गिरेंगी तो इलेक्ट्रॉन मेटेलिक सरफेस से बाहर नहीं आएंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉनों को बाहर आने में टाइमिंग लैग होगा। जबकि अगर हम photo electric effect का लॉ देखें तो लॉ क्या कह रहा है कि जैसे ही लाइट रेडिएशन गिरते हैं, लाइट रेडिएशन इंसिडेंट होती हैं, इलेक्ट्रॉन इमीडिएटली बाहर आ जाते हैं, कोई टाइमिंग लैग नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ कि वेव पिक्चर के बेस पर हम photo electric effect को एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब photo electric effect को जो एक्सप्लेन किया जा सकता है वो on the basis of particle nature. तो आइंस्टीन ने, हम देखिए अगली चीज़ आपके पास क्या आती है, Einstein equation of photo electric effect और क्वांटम थ्योरी। आइंस्टीन ने photo electric effect की equation the on the basis of particle nature. Einstein का मानना क्या है कि जब कोई फोटॉन जिसकी एनर्जी एच न्यू है वो किसी मेटेलिक सरफेस पर गिरता है तो वो अपनी सारी की सारी एनर्जी मेटेलिक सरफेस में किसी एक इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र कर देता है, किसी एक इलेक्ट्रॉन को दे देता है और उसकी खुद की स्टेबिलिटी ख़त्म हो जाती है। अब वो इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और उसको दो कामों में खर्च करता है। उस एनर्जी का कुछ पार्ट मेटेलिक सरफेस से बाहर आने में खर्च करता है जो वर्क फंक्शन डब्ल्यू के बराबर होता है, और रेस्ट पार्ट जो होता है वो उसके पास एक्स्ट्रा काइनेटिक एनर्जी के रूप में रहता है। अब ये एक्स्ट्रा काइनेटिक एनर्जी जो है इसको हम ई वी नॉट भी लिख सकते हैं, जहां we not stopping potential है, और half M V maximum square भी लिख सकते हैं। अब देखिए H nu is equal to W plus E V naught, that is the equation of photo electric effect by Einstein. अब देखिए ये इक्वेशन हमारी आ जाती है। अब इस इक्वेशन को हम देख रहे हैं कि E V naught is equal to क्या होगा, H nu minus W, E से हमने डिवाइड किया तो V naught is equal to H by E nu plus minus W upon E. देखिए अगर हम we not को एक एक्सिस पर लें और न्यू को दूसरे एक्सिस पर लें तो ये दोनों ही लीनियर हैं, यानी ये equation y is equal to m x plus c के फॉर्म की हो जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट और फ्रीक्वेंसी न्यू के बीच अगर हम एक ग्राफ प्लॉट करें तो वो ग्राफ हमें कैसा मिलेगा, स्ट्रेट लाइन मिलेगा, और उस ग्राफ का जो स्लोप होगा वो एच अपॉन ई के बराबर होगा और पोटेंशियल एक्सिस पर जो इंटरसेप्ट होगा वो माइनस डब्ल्यू अपॉन ई के बराबर होगा।
अब देखिए, ये हम वेरिएशन ले रहे हैं, variation of stopping potential with the frequency of incident light radiation. इस एक्सिस पर हमने क्या लिया है, स्टॉपिंग पोटेंशियल, और यहाँ पर हमने फ्रीक्वेंसी ली है। तो ये ग्राफ हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलता है। अब देखिए, ये ग्राफ फ्रीक्वेंसी एक्सिस को जहां भी काटता है वो क्या कहलाती है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, न्यू नॉट। और ये ग्राफ पोटेंशियल एक्सिस पर जो इंटरसेप्ट बनाता है वो इंटरसेप्ट क्या कहलाता है, काय के बराबर होता है, डब्ल्यू अपॉन ई के बराबर, अगर डब्ल्यू जूल में है, या फिर डायरेक्ट वर्क फंक्शन के बराबर हो जाएगा अगर डब्ल्यू इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। ठीक है, यानी कि पोटेंशियल एक्सिस पर जो हमें इंटरसेप्ट मिलेगा वो काय के बराबर होगा, वर्क फंक्शन के बराबर। इसमें वर्क फंक्शन काय में आएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और अगर हम डब्ल्यू अपॉन ई के बराबर करते हैं तो इसके अंदर वर्क फंक्शन जूल में होगा। फ्रीक्वेंसी एक्सिस पर जो इंटरसेप्ट होगा वो फ्रीक्वेंसी को बताएगा, और इस ग्राफ का जो स्लोप होगा वो एच अपॉन ई के बराबर होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस इक्वेशन से हमें ये पता चलता है कि अगर हम स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट और फ्रीक्वेंसी न्यू के वर्सेस ग्राफ खींचें, वो ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है, और उस ग्राफ से हमें तीन इंफॉर्मेशन मिलती हैं। पहली इंफॉर्मेशन हमें क्या मिल रही है कि जो पोटेंशियल एक्सिस पर इंटरसेप्ट है वो डब्ल्यू अपॉन ई के बराबर होता है अगर डब्ल्यू जूल में है, या फिर काय के बराबर हो जाएगा डब्ल्यू अगर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। यानी कि जो इंटरसेप्ट है वो डायरेक्ट हमें वर्क फंक्शन देगा अगर वर्क फंक्शन को हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लिए, और इंटरसेप्ट जो है वो डब्ल्यू अपॉन ई के बराबर होगा, यहाँ डब्ल्यू काय में है, जूल में है। दूसरी चीज क्या है कि फ्रीक्वेंसी एक्सिस पर जो इंटरसेप्ट होगा दैट इज थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। चौथी तीसरी चीज कि इसका जो स्लोप होगा वो एच अपॉन ई के बराबर होगा। ठीक है, तो इस तरह से आइंस्टीन ने ये photo electric effect की इक्वेशन दी और ये equation on the basis of particle nature दी। ठीक है, तो फिर से हम इसे समझें कि जैसे ही फोटोन, आइंस्टीन ने क्या माना कि लाइट की photo electric effect को हम लाइट की पार्टिकल नेचर के बेस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं, यानी क्वांटम थ्योरी के बेस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो जैसे ही कोई फोटोन किसी मेटेलिक सरफेस पर गिरता है तो वो अपनी सारी की सारी एनर्जी मेटेलिक सरफेस के अंदर किसी एक इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र करता है और उसकी अपनी स्टेबिलिटी ख़त्म हो जाती है। इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी को लेता है और उसको दो कामों में खर्च करता है। उसका कुछ पार्ट बाहर आने में खर्च करता है जो वर्क फंक्शन के बराबर होता है, और रेस्ट पार्ट जो है वो एक्स्ट्रा काइनेटिक एनर्जी के रूप में रहता है। तो इस तरह से H nu is equal to W plus E V naught, यहाँ से हमने ये वेरिएशन लिया वी नॉट और न्यू के बीच, that is a straight line. इसका मतलब क्या है कि ये जो वेरिएशन है वो हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलता है और स्ट्रेट लाइन का जो स्लोप है वो एच अपॉन ई के बराबर होता है और पोटेंशियल एक्सिस पर जो इंटरसेप्ट है वो डब्लू अपॉन ई के बराबर होता है अगर डब्लू जूल में है। डब्लू के बराबर होगा अगर डब्लू इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लें। और यहाँ जो काटता है ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहलाती है, ठीक है। तो इस तरह से आइंस्टीन ने ये बताया कि एक फोटोन जब गिरता है तो वो एक ही इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करता है, ठीक है। इस बेस पर आइंस्टीन ने ये इक्वेशन बनाई। अब इस इक्वेशन के आधार पर हम photo electric effect के चारों लॉस को अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। देखिए, अब आइंस्टीन के photo electric effect की इक्वेशन के बेस पर हम photo electric effect के चारों लॉस को अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। आइंस्टीन की इक्वेशन क्या थी? H nu is equal to W plus E V naught या half, half M V maximum square, W H nu naught के बराबर होता है। दोनों में से एच कॉमन लिया, nu minus nu naught is equal to half M V maximum square. That is the equation of photo electric effect by Einstein. अब देखिए, इस इक्वेशन से हम photo electric effect के चारों लॉज को बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। पहला लॉ क्या है? By increasing the intensity of incident light radiation, यानी इंसिडेंट लाइट रेडिएशन की इंटेंसिटी बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, उनकी काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ती, ठीक है। इसको हम देखिए इस इक्वेशन से बता रहे हैं कि जैसे जैसे हम इंटेंसिटी बढ़ाते हैं तो मेटेलिक सरफेस पर पर सेकंड पर यूनिट सरफेस एरिया पर स्ट्राइक करने वाले फोटोन की नंबर बढ़ जाती है, लेकिन उनकी एनर्जी नहीं बढ़ती, इसलिए निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, उनकी काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ती। That is first law. Second क्या है कि जैसे जैसे हम फ्रीक्वेंसी बढ़ाएँगे तो फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। तीसरा लॉ क्या है कि अगर nu is less than nu naught, यानी कि अगर फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम है तो काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव हो जाएगी, जो कि इम्पॉसिबल है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम है तो अमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन पॉसिबल नहीं है, इंटेंसिटी चाहे जितनी ही क्यों ना हो। चौथी चीज़ क्या है कि जैसे ही लाइट ये फोटोन मेटेलिक सरफेस पर गिरते हैं तो फोटोन और इलेक्ट्रॉन के बीच में इलास्टिक कोलिजन होता है और उसमें कोई एनर्जी लॉस नहीं होता, इसलिए फोटोन के गिरने और इलेक्ट्रॉन के बाहर निकलने में कोई टाइमिंग लैग नहीं होता। इस तरह से आइंस्टीन की photo electric effect की इक्वेशन photo electric effect के चारों लॉज को अच्छी तरह से एक्सप्लेन करती है और आइंस्टीन ने जो ये इक्वेशन दी है ये on the basis of particle nature, यानी कि फोटोन पिक्चर में दी है, ठीक है। तो इस तरह से photo electric effect को हम पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन कर सकते हैं, वेव नेचर के बेस पर एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अब देखिए, अब हम लेते हैं DUAL NATURE OF MATTER। देखिए, ऐसा होता है कि डी ब्रॉगली नाम के साइंटिस्ट ने एक हाइपोथेसिस दी, क्या कि a moving material object sometime acts as a particle and sometime acts as a wave, यानी कोई भी मूविंग मटेरियल ऑब्जेक्ट कभी पार्टिकल की तरह से बिहेव करती है तो कभी वेव की तरह से बिहेव करती है। जब वो वेव की तरह से बिहेव करती है तो उससे जो वेव्स एसोसिएट होती है उसको हम डी ब्रॉगली वेव या मैटर वेव कहते हैं, और उसकी वेवलेंथ को हम क्या कहते हैं, डी ब्रॉगली वेवलेंथ। और डी ब्रॉगली वेवलेंथ जो है वो इस फॉर्मूले से दी जाती है, lambda is equal to H upon M V, जहां एम क्या है, मास है, वी क्या है, वेलोसिटी है। अब देखिए एम वी क्या होता है, मोमेंटम भी होता है, तो lambda is equal to H by P या फिर पी बराबर एच बाई लैम्डा। लेकिन डी ब्रॉगली की जो हाइपोथेसिस है ये smallest particle like electron, proton, deuteron, alpha particle इनके लिए सही है, क्योंकि इनसे जो वेवलेंथ एसोसिएट होती है उसको हम, अ, वो इतनी है कि हम उसको काउंट कर सकते हैं। लेकिन कोई बड़ी ऑब्जेक्ट अगर मूव करती है तो उसके मूव करने से जो वेव प्रोड्यूस होती है उसका वेवलेंथ इतना छोटा होता है कि वो नेग्लिजिबल है और उसको हम काउंट ही नहीं कर सकते। इसलिए ये डी ब्रॉगली की हाइपोथेसिस केवल smallest particle like electron, proton, deuteron, alpha particle के लिए ही सही बैठती है। ठीक है, तो ये है आपका डी ब्रॉगली का हाइपोथेसिस। क्लियर। देखिए photo electric effect और डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस, इसके बेस पर हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट टाइप क्वेश्चन करा रहे हैं। देखिए पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि एक चार्ज पार्टिकल है जिसका मास एम है और उस पर चार्ज प्लस क्यू है और उसको we potential difference पर एक्सीलरेट किया गया, तो हमें क्या निकालना है, उसकी डी ब्रॉगली वेवलेंथ निकालनी है और डी ब्रॉगली वेवलेंथ का रूट we के साथ वेरिएशन भी हमें दिखाना है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है। देखिए जब भी किसी चार्ज पार्टिकल को we potential पर एक्सीलरेट करते हैं तो उसको एक एनर्जी गेन करता है, तो energy gain by the charge particle कितनी होती है, वी क्यू। फार्मूला होता है हमारे पास वी बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू, तो डब्ल्यू बराबर वी क्यू। अब क्या होगा, जब एनर्जी गेन करेगा तो उसके अंदर स्पीड आएगी, इलेक्ट्रॉन मूव करेगा, this is equal to half M V square. ठीक है, यहां से हमने क्या करा, देखिए V Q is equal to half M V square, M से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, ठीक है, this is M square V square upon two M. यहां से हमारे पास एम वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू वी क्यू एम। ठीक है, रूट ले लिया तो ये एम वी की वैल्यू आ गई। अब देखिए de Broglie wavelength lambda is equal to क्या होता है, H upon M V. H upon M V की वैल्यू हमने पुट कर दी टू एम वी क्यू। ठीक है, तो इस तरह से अगर किसी चार्ज पार्टिकल को किसी पोटेंशियल we पर एक्सीलरेट करें तो उससे एक वेव प्रोड्यूस होती है जिसको हम डी ब्रॉगली वेव कहते हैं या डी ब्रॉगली वेवलेंथ कहते हैं। उस डी ब्रॉगली वेवलेंथ को हम इस फॉर्मूले से देते हैं lambda is equal to H upon under root two M V Q. अब देखिए हमें डी ब्रॉगली वेवलेंथ का रूट we यानी एक्सीलरेटिंग पोटेंशियल का रूट, इसके बीच में वेरिएशन दिखाना है।
यहाँ से हमने क्या किया, देखिए अंडर रूट we को हम इधर ले आए तो lambda into under root m v under root v is equal to h upon under root two m q. अब देखिए h Planck constant, m mass, q charge, सब कुछ कांस्टेंट, तो lambda into under root v is equal to constant. ठीक है, जब दो वेरिएबल का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है तो और उनके बीच हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो वो ग्राफ हमें कैसा मिलता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो इसका मतलब क्या है कि अगर हम लैम्डा और अंडर रूट we के वर्सेस ग्राफ प्लॉट करें तो ये ग्राफ हमें कैसा मिलेगा, rectangular hyperbola. That is the variation. अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू हम आपको बता रहे हैं कि लाइट रेडिएशंस हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी कितनी है 1.5 न्यू नॉट, जहां न्यू नॉट क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, और उसकी इंटेंसिटी कितनी है आई नॉट. इसको हम एक मेटेलिक सरफेस के ऊपर इंसिडेंट कर रहे हैं, तो इंसिडेंट करने से क्या हो रहा है कि जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो I P है। अब हम ये कह रहे हैं कि अगर फ्रीक्वेंसी को हाफ कर दें और इंटेंसिटी को डबल कर दें तो न्यू फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या होगी। देखिए हमने जो फ्रीक्वेंसी थी पहले हमारे पास वो 1.5 न्यू नॉट थी, जब इसको हाफ कर देंगे 0.75 न्यू नॉट हुआ। अब ये 0.75 न्यू नॉट जो है न्यू नॉट से कम हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम हो गई, और जब फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम होती है तो emission of electron is not possible. तो इस कंडीशन में जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो ज़ीरो हो जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन क्या था कि अगर हम किसी मेटेलिक सरफेस पर ऐसी लाइट रेडिएशन इंसिडेंट कर रहे हैं जिसकी फ्रीक्वेंसी 1.5 न्यू नॉट है, जहां न्यू नॉट थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है और उसकी इंटेंसिटी आई नॉट है, ठीक है, और इंसिडेंट करने से जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो आईपी है। अब अगर हम फ्रीक्वेंसी को आधा कर दें, इंटेंसिटी को डबल कर दें, तो न्यू फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या होगी? तो इंटेंसिटी फ्रीक्वेंसी को आधा करने से क्या होगा कि जो फ्रीक्वेंसी हमारी आएगी वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम हो जाएगी, और जब थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम होगी तो emission of electron is not possible. ठीक है, इसलिए फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाएगी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिए हमारे पास तीन लाइट रेडिएशन हैं ए बी सी। ठीक है, एक ही फ्रीक्वेंसी आई, ए की इंटेंसिटी I one है और फ्रीक्वेंसी न्यू वन है, बी की इंटेंसिटी आई टू है, फ्रीक्वेंसी न्यू टू है, सी की इंटेंसिटी I three है, फ्रीक्वेंसी न्यू थ्री है। हमने इनका एक वेरिएशन दिखाया है फोटो इलेक्ट्रिक करंट और एनोड पोटेंशियल के वर्सेस। ये प्लॉट हमें इस तरह से दिया गया है। अब हमें ये बताना है कि I one, I two, I three में क्या रिलेशन है, nu one, nu two, nu three में क्या रिलेशन है।
देखिए, हमने आपको बताया था photo electric effect में कि इंटेंसिटी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की नंबर बढ़ती है, काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ती, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी के बढ़ाने से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, नंबर नहीं बढ़ती, और जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है तो स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ता है। अब देखिए यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि ए और बी दोनों के लिए जो सैचुरेटेड करंट है वो सेम है। इसका मतलब क्या हुआ, और दोनों के लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल हैं वो अलग-अलग हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जब दोनों के लिए सैचुरेटेड करंट सेम है तो ए की इंटेंसिटी और बी की इंटेंसिटी, दोनों की इंटेंसिटी कैसी होगी, सेम, यानी I one बराबर आई टू होगा। अब देखिए यहाँ सी के लिए फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ गई है, इसका मतलब क्या है कि सी की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी। तो क्या मतलब हुआ कि I three is greater than I two and I three is greater than I one, I one और आई टू दोनों सेम हैं। अब देखिए यहाँ हम ये देख रहे हैं कि ए और बी दोनों के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग-अलग हैं, इसका मतलब क्या हुआ, और दोनों के लिए सैचुरेटेड करंट सेम है, इसका मतलब क्या हुआ कि जब स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग-अलग हैं तो दोनों की फ्रीक्वेंसी कैसी होगी, सेम। इसका मतलब क्या हुआ देखिए, यानी कि बी और सी, देखिए बी के लिए और सी के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है, इसका मतलब क्या हुआ कि बी और सी की फ्रीक्वेंसी कैसी होगी, सेम। ए के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल कम है, बी के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ कि जो बी की फ्रीक्वेंसी है वो ए की फ्रीक्वेंसी से कैसी होगी, ज़्यादा, यानी nu two is greater than nu one, nu three is equal to nu two. यहाँ देखिए दोनों के लिए सैचुरेटेड करंट सेम है तो I one बराबर आई टू और I three ज़्यादा है क्योंकि फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा है, ठीक है। इसी तरह से देखिए हमारे पास एक प्रॉब्लम ये है कि अगर मान लीजिए हम किसी सरफेस पर लाइट रेडिएशन डाल रहे हैं और हमने आपको ये बताया कि जब ग्रीन लाइट डाली जाती है तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जस्ट कम आउट। यानी क्वेश्चन हमारा क्या है कि when green light is incident on a metallic surface the electron just come out. इसका मतलब क्या है कि ग्रीन कलर के लिए जो वेवलेंथ है वो क्या है, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के बराबर है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जस्ट कम आउट। अब वो ये कह रहे हैं क्या इलेक्ट्रॉन का एमिशन पॉसिबल होगा अगर हम ग्रीन लाइट को रिप्लेस कर दें रेड लाइट से, और या फिर हम ग्रीन लाइट को रिप्लेस कर दें ब्लू लाइट से। देखिए, हमने आपको थ्रेशोल्ड वेवलेंथ बताई थी। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है? That is the largest wavelength, ठीक है, जिसकी लाइट रेडिएशन डालने से इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाते हैं। अगर उससे ज़्यादा की डालेंगे तो इलेक्ट्रॉन का अमीशन पॉसिबल नहीं होगा और उससे कम डालेंगे तो अमीशन पॉसिबल होगा। अब देखिए, विबग्योर के अकॉर्डिंग ग्रीन के बाद ऑरेंज रेड आता है और ब्लू जो है वो ग्रीन से पहले आता है। इसका मतलब क्या है कि ब्लू के लिए जो वेवलेंथ है वो ग्रीन के रेस्पेक्ट में कम है। इसका मतलब क्या है कि जब ब्लू लाइट डालेंगे तो क्या होगा, अमीशन पॉसिबल होगा, और जब हम रेड लाइट डालेंगे तो अमीशन पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि रेड लाइट के लिए जो वेवलेंथ है वो ग्रीन के रेस्पेक्ट में ज़्यादा है और ग्रीन कलर के लिए जो वेवलेंथ है वो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ है। तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से कम रेडिएशन, कम वेवलेंथ के रेडिएशन इलेक्ट्रॉन को अमिट कर सकते हैं, ज़्यादा के नहीं कर सकते। क्लियर? तो ये हमने photo electric effect को पूरी तरह से एक्सप्लेन किया है one short video के अंदर। तो हमें उम्मीद है कि हमने कोई भी पॉइंट इसके अंदर लूज नहीं किया है। अगर आप इसको डीपली देखते हैं तो इससे काफ़ी बेनिफिटेड होंगे। तो इसलिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.